अध्याय तीस, रोमन, अलिफ, लाम, मीन, पराजित हो गए रूमी, समीप की धर्ती में और वे अपने पराजित होने के पश्चात जल्द ही विजई हो जाएंगे. कुछ वर्षों में, अल्ला ही का अधिकार है पहले भी, और बाद में भी, और उस दिन प्रसन होंगे इमान वाले. अल्ला की सहायता से तथा वही अती प्रभुत्वशाली, दयावान है. ये अल्ला का वचन है, नहीं विरुद करेगा, अल्ला अपने वचन के और परन्तु अधिकतर लोग ज्यान नहीं रखते. वे तो जानते हैं बस उपरी सांसारिक जीवन को तथावे पर लोग से अचेत हैं. क्या और उन्होंने अपने में सोच विचार नहीं किया की नहीं उत्पन किया है, अल्ला ने आकाशों तथा धर्ती को और जो कुछ उन दोनों के बीच है, परन्तु सत्यानुसार और एक निश्चित अवधी के लिए, और बहुत से लोग अपने पालनहार से मिलने का इंकार करने वाले हैं. फिर हो गया उनका बुरा अंत, जिन्होंने बुराई की, इसलिए कि उन्होंने जूट कहा अल्ला की आयतों को और वे उनका उपहास कर रहे थे. अल्ला ही उत्पत्ती का आरंब करता है, फिर उसे दुहराएगा तथा उसी की ओर, तुम फेरे जाओगे. और जब स्थापित होगी प्रलेय, तो निराश हो जाएंगे अपराधी. और नहीं होगा उनके साजियों में उनका अभिस्तावक्त सिफारिशी और वे अपने साजियों का इंकार करने वाले होंगे. और जिस दिन स्थापित होगी प्रलेय, तो उस दिन सब अलग अलग हो जाएंगे. तो जो इमान लाय तथा सदाचार किये, वही स्वर्ग में प्रसंद किये जाएंगे. और जिन्होंने कफ्र किया और जुठलाया हमारी आयतों को और परलोग के मिलन को, तो वही यातना में उपस्थित किये हुए होंगे. अतः, तुम अल्लाह की पवित्रता का वर्णन संध्या तथा सवेरे किया करो. तथा उसी की प्रशंसा है आकाशों तथा धर्ती में तीसरे पहर तथा जब दो पहर हो. वह निकालता है जीवित से निर्जीव को तथा निकालता है निर्जीव से जीव को और जीवित कर देता है धर्ती को, उसके मरन, सूखने के पश्चात और इसी प्रकार, तुम भी निकाले जाओगे और उसकी शक्ति के लक्षनों में से ये भी है कि तुम्हें उत्पन किया मिटी से, फिर अब तुम मनुष्य हो की धर्ती में फैलते जा रहे हो तथा उसकी निशानियों लक्षने में से ये भी है कि उत्पन किये तुम्हारे लिए तुम्ही में से जोड़े ताकि तुम शांती प्राप्त करो उनके पास तथा उत्पन कर दिया तुम्हारे बीच प्रेम तथा दया वास्तव में इसमें कई निशानिया है उन लोगों के ल निश्चे इसमें कई निशानिया हैं ज्यानियों के लिए उसके द्वारा धर्ती को, उसके मरण के पश्चात, वस्तुता, इसमें कई निशानिया हैं, उन लोगों के लिए, जो सोचते हैं, और उसकी निशानियों में से है कि स्थापित हैं आकाश तथा धर्ती उसके आदेश से, फिर जब तुम्हें पुकारेगा एक बार धर्ती से, तो सैसा तुम निकल पढ़ोगे, और उसी का है, जो आकाशों तथा धर्ती में है, सब उसी के अधीन है, तथा वही है, जो आरंब करता है उत्पत्ती का, फिर वह उसे दुहराएगा और वहती सरल है उस पर और उसी का सरवोच गुन है आकाशों तथा धर्ती में और वही प्रभुत्वशाली, तत्वग्य है, उसने एक उदाहरन दिया है स्वयम तुम्हारा, क्या तुम्हारे दासों में से तुम्हारा कोई साजी है उसमें, जो जीविका प्रदान की है हमने तुम हैं, तो तुम उसमें उसके बराबर हो, उनसे डरते हो जैसे अपनों से डरते हो, इसी प्रकार हम वर्णन करते हैं आयतों का उन लोगों के लिए जो समझ रखते हैं बलकि चले हैं अत्याचारी अपनी मनमानी पर बिना समझे तो कौन राह दिखाए उसे जिसे अल्लाह ने कुपत कर दिया हो और नहीं है उनका कोई सहायक तो फे नबी, आप सीधा रखें अपना मुखिस धर्म की दिशा में, एक और होकर उस स्वभाव पर पैदा किया है अल्लाह ने मनुश्यों को जिस पर बदलना नहीं है अल्लाह के धर्म को, यही स्वभाविक धर्म है, किन्तु अधिकतर लोग नहीं जानते ध्यान करके अल्लाह की ओर और डरो उससे तथा स्थापना करो नमाज की और नहों जाओ मुश्रिकों में से उन में से जिन्होंने अलग बना लिया अपना धर्म और हो गए कई गिरोह, प्रति एक गिरोह उसी में जो उसके पास है, मगन है और जब पहुँचता है मनुश्यों को कोई दुहक, तो वह पुकारते हैं अपने पालनहार को ध्यान लगा कर उसकी ओर फिर जब वह चखाटा है उनको, अपनी ओर से कोई दया, तो सैसा एक गिरोह उनमें से अपने पालनहार के साथ शिर्प करने लगता है ताकि वे कृत्धन हो जाएं उसके, जो हमने प्रदान किया है उन्हें, तो तुम आननद ले लो, तुम्हें शीग्रही ग्यान हो जाएगा क्या हमने उतारा है उन पर कोई प्रमान, जो वर्नन करता है उसका, जिसे वे अल्लाह का साजी बना रहे हैं और जब हम चखाते हैं लोगों को कुछ दया, तो वे उस पर इत्राने लगते हैं और यदि पहुँचता है उन्हें कोई दुहक उनके करतूतों के कारण, तो वस ऐसा निराश हो जाते हैं क्या उन्होंने नहीं देखा कि अल्लाह फैला देता है जीविका, जिसके लिए चाहता है और नापकर देता है? निश्चे इसमें बहुत सी निशानिया हैं, उन लोगों के लिए, जो इमान लाते हैं तो दो समीपवर्तियों को उनका अधिकार तथा निर्धनों और यात्रियों को, ये उत्तम है उन लोगों के लिए, जो चाहते हों अल्लाह की प्रसन्नता और वही सफल होने वाले हैं और जो तुम व्यास देते हो, ताकि अधिक हो जाए लोगों के धनों में मिलकर, तो वो अधिक नहीं होता अल्लाह के यहां तथा तुम जो ज़कात देते हो, चाहते हुए अल्लाह की प्रसन्नता, तो वही लोग सफल होने वाले हैं अल्लाह ही है, जिसने उत्पन किया है तुम्हें, फिर तुम्हें जीविका प्रदान की, फिर तुम्हें मारेगा, फिर जीवित करेगा, तो क्या तुम्हारे साजियों में से कोई है, जो इसमें से कुछ कर सके? वह पवित्र है और उच्छ है, उनके साजी बनाने से फैल गया उब्द्रव जल तथा थल में लोगों के कर्टूतों के कारण, ताकि वह चखाए उन्हें उनका कुछ कर्म, संभवत तहवे रूप जाएं आप कह दे की चलो फिरो धर्ती में, फिर देखो की कैसा रहा उनका अंद, जो इनसे पहले थे, उनमें अधिकतर मुश्रिक थे अतः, आप सीधा रखें अपना मुक्सत धर्म की दिशा में, इससे पहले की आ जाए वह दिन, जिसे फिरना नहीं है अल्लाह की ओर से, उस दिन लोग अलग-अलग हो जाएंगे जिसने कुफर किया, तो उसी पह उसका कुफर है और जिसने सदाचार किया, तो वे अपने ही लिए सफलता का मार्क बना रहे हैं ताकि अल्ला बदला दे उन्हें, जो इमान लाए तथा सदाचार किये, अपने अनुग्रह से, निश्चे वह प्रेम नहीं करता काफिरों से और उसकी निशानियों में से है कि भेजता है वायू को शुबसूचना देने के लिए और ताकि चखाये तुम्हें अपनी दयाप वर्शाप में से और ताकि नाफ चले उसके आदेश से और ताकि तुम खोजो उसकी जीविका और ताकि तुम कृतगे बनो और हमने भेजा आपसे पहले रिसूलों को उनकी जातियों की और तो वे लाए उनके पास खुली निशानिया अंततः हमने बदला ले लिया उनसे जिन्होंने अपराद किया और अनिवार्य था हम पर इमान वालों की सहायता करना अल्ला ही है जो वायों को भेजता है फिर वह बादल उठाती है फिर वह उसे फैलाता है आकाश में जैसे चाहता है और उसे घंगोर बना देता है तो तुम देखते हो बूंदों को निकलते उसके बीच से, फिर जब उसे पहुँचाता है जिसे चाहता है अपने भक्तों में से, तो सहसा वे प्रफुल हो जाते हैं यद्यपी वे थे इस से पहले की उन पर उतारी जाए अती निराश तो देखो अल्ला की दया के लक्षनों को, वह कैसे जीवित करता है धर्ती को, उसके मरण के पश्चात, निश्चय वही जीवित करने वाला है मुर्दों को तथा वह सब कुछ कर सकता है और यदी हम भेज दें उग्रवायू, फिर वे देखने उसे खेती को पीली, तो इसके पश्चात को फुर करने लगते हैं तो फे नभी, आप नहीं सुना सकेंगे मुर्दों को और नहीं सुना सकेंगे बहरों को पुकार, जब वे भाग रहे हों, पीट फेर कर तथा नहीं है आप मार्ग दर्शाने वाले अंधों को उनके कुपत से, आप सुना सकेंगे उनहीं को, जो इमान लाते हैं हमारी आयतों पर, फिर वही मुस्लिम है अल्ला ही है, जिसने उत्पन किया तुम्हे निर्बल दशा से, फिर प्रदान किया निर्बलता के पश्चात बल, फिर कर दिया बल के पश्चात निर्बल तथा बूरा, वह उत्पन करता है, जो चाहता है और वही सर्वग्य, सब सामर्थे रखने वाला है और जिस दिन व्याप्त होगी प्रलय, तो शपत लेंगे अपराधी की वे नहीं रहे क्षणभर के सिवा और इसी प्रकार, वे बहेकते रहे तथा कहेंगे, जो ग्यान दिये गए तथा इमान की तुम रहे हो अल्लाह के लेक में प्रलय के दिन तक, तो अब ये प्रलय का दिन है और परंतु, तुम विश्वास नहीं रखते थे तो उस दिन, नहीं काम देगा अत्याचारियों को उनका तर्क और ना उन से ख्षमायाचना करी जाएगी और हमने वर्नन कर दिया है लोगों के लिए इस कुरान में प्रतेक उदाहरन का और यदि आप ले आएं उनके पास कोई निशानी, तो भी अवश्य कह देंगे, जो काफिर हो गए कि तुम तो केबल जूट बनाते हो इसी प्रकार, मोहर लगा देता है अल्ला उनके दिलों पर, जो समझ नहीं रखते तो आप सहन करें, वास्तव में अल्ला का वचन सत्य है और कदापी वो आपको हलका न समझें, जो विश्वास नहीं रखते